So hi this is Prabhat Ranjan. आज के इस वीडियो review कर रहे होंगे CVRCE Ibrahimpatnam, CVR College of Engineering Ibrahimpatnam की। तो CVRCE Ibrahimpatnam Telangana में स्थित एक प्राइवेट engineering college है जिसकी स्थापना 2001 में हुई थी। बात कर लें एनआरएफ रैंकिंग की तो 2023 में इन्हें 151 से 200 एनआरएफ engineering रैंक बैंड के बीच रखा गया है। हर college review देखते आज की इस वीडियो में सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है like placements, admission process, cut off, fee structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर रहे placement के साथ। तुम्हारे पास कुछ ऑफिशियल placement डिटेल्स अवेलेबल हैं cvrce के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसमें इन्होंने मेंशन कर रखा है 2022-23 बैच में 1500 से ज्यादा स्टूडेंट्स को placement लगा था, मोस्ट स्पेसिफिकली 1503, 1503 स्टूडेंट्स को, जिसमें स्टूडेंट्स बता रहे हैं कि लगभग 70 से लेकर 80 परसेंटेज के बीच का placement परसेंटेज रहा है top branches like computer science, electronics जैसे ब्रांचेस में। इसी के साथ अगर बात कर ले और कुछ डिटेल्स जो ऑफिशियल वेबसाइट पर लिख रखा गया, 57.5 एलपीए का हाईएस्ट पैकेज रहा है 2022-23 बैच के लिए। काफी सारे स्टूडेंट्स को 25 एलपीए से ज्यादा का पैकेज मिला है, लगभग 100 स्टूडेंट्स से ज्यादा को 10 एलपीए से ज्यादा का पैकेज मिला है और 300 स्टूडेंट से ज्यादा को 6 एलपीए से ज्यादा का पैकेज मिला है। इनके हिसाब से जैसा ऑफिशियल वेबसाइट पर लिख रखा गया है कि पिछले 6 साल से 100% placement परसेंटेज का रिकॉर्ड रहा है, लेकिन स्टूडेंट्स का मानना है कि जो top branches like computer science, electronics जैसे ब्रांचेस है 70 से 80% का placement परसेंटेज रहा है। तो देखिए, मैं भी जो आपको placement परसेंटेज बताता हूं, जब एनआरएफ रिपोर्ट से चेक करके बताता हूं, उसमें मैं ये बताता हूं कितने स्टूडेंट्स ने admission लिया और कितने स्टूडेंट्स फाइनली प्लेस्ड थे। अब देखिए, जितने स्टूडेंट्स प्लेस्ड नहीं हुए, हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स placement के लिए बैठे ही ना हो, हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स हायर स्टडीज के लिए ऑप्ट आउट कर गए हो, हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स एलिजिबल ही ना हो। तो इन सभी डिटेल को जब साइड कर देते हैं, उसके बाद मैं जो placement परसेंटेज बताता हूं वो रहता है आपका एनआरएफ रिपोर्ट से, और वही details maximum of the students बताते हैं। लेकिन जो ऑफिशियल placement डिटेल्स हमें placement ब्रोशर या फिर placement वेबसाइट पर जब हमें देखने को मिलता है, college की तरफ से जब अनाउंस होता है, वो placement परसेंटेज होता है कितने स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए अपॉन कितने स्टूडेंट्स ने placement के लिए फिल आउट किया था, उसके बाद कितने स्टूडेंट्स placement के लिए एलिजिबल थे, यानी कि फाइनली जितने स्टूडेंट्स placement के लिए बैठ पाए उसमें से कितने को placement लगा। हो सकता है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जितने placement के लिए बैठे वो बहुत सारे students total number of students में से वो अलग हो गए। कुछ स्टूडेंट्स हो सकते हैं कि आपके हायर स्टडीज के लिए ऑप्ट आउट किए थे तो वो placement के लिए नहीं बैठे, तो वो टोटल placement में जितने बैठे उनमें काउंट नहीं होंगे। हो सकता है कुछ एलिजिबल ही ना हो, किन्हीं का 5 सीजी 7 सीजी पे ही रह गया, किसी भी कंपनी के लिए एलिजिबल ही नहीं हुए। हो सकता है कि उन्हें placement लेना ही नहीं था, उन्होंने कुछ दूसरा सेक्टर चुन लिया, जो भी सारी चीजें हो सकती हैं। तो जब स्टूडेंट्स बताते हैं फिर एनआरएफ रिपोर्ट जब बताता है तो वो आपका कितने स्टूडेंट्स ने बीटेक से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया उनमें से देखा जाता है कितने स्टूडेंट्स को placement मिला। लेकिन जब इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से placement परसेंटेज फाइनली अनाउंस करता है, उसका मतलब होता है कि कितने स्टूडेंट्स को placement मिला आउट ऑफ कितने स्टूडेंट्स placement के लिए एलिजिबल थे और placement के लिए उन्होंने फिल आउट किया था, अप्लाई किया था। इसी के साथ एक छोटा सा डिटेल और है इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिनमें इन्होंने बता रखा है कि 2023 का एवरेज पैकेज 8 एलपीए रहा, 2022 में 7 एलपीए था, 2021 में 5.5 एलपीए था, 2020 में 5 एलपीए। तो एक अच्छा खासा हमें ग्रोथ placement पैकेज में बोल सकते हो, एवरेज पैकेज में देखने को मिला है। इसी के साथ अगर बात कर ले इंटर्नशिप, जो 6 मंथ इंटर्नशिप मिला है, हाईएस्ट आपका गया है 1.1 लाख पर मंथ का इंटर्नशिप मिला। और स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि जितना वो placement लगता है ऑलमोस्ट 40% के आसपास को इंटर्नशिप भी हमें देखने को मिल जा रहा होता है। बात कर ले admission प्रोसेस की, तो दो प्रकार का admission प्रोसेस हमें देखने को मिला है, कैटेगरी ए और कैटेगरी बी। कैटेगरी ए के लिए सत्तर percentage, seventy percentage seats reserve होते हैं, वहीं कैटेगरी बी के लिए तीस परसेंटेज। कैटेगरी ए मेनली आपका प्रॉपर काउंसलिंग बेस्ड होता है और कैटेगरी बी को आप मैनेजमेंट कोटा भी कह सकते हो। कैटेगरी ए के लिए आप T S E A M C E T का एग्जाम दे रहे होंगे और T S E A M C E T के एग्जाम में जो भी मार्क्स बनेगा उसके बेसिस पर जो भी रैंक रहेगा आपका T S E A M C E T counselling के थ्रू ही कॉलेजेस एंड ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे। बात कर ले अगर कैटेगरी बी की, तो इसमें सबसे पहले प्रायोरिटी मिलता है आपका jee main रैंक को, देन उसके नीचे वाला प्रायोरिटी मिलेगा आपको T S E A M C E T rank को, और उसके बाद प्रायोरिटी मिलता है Class 12 मार्क्स को या फिर जो भी आपका परसेंटेज रहा है फाइनल कैटेगरी बी में admission के लिए। बात कर ले cutoff की, तो हमारे पास T S E A M C E T 2022 और 2023 लास्ट राउंड क्लोजिंग रैंक के cutoff के स्क्रीनशॉट लगे हुए हैं for home state gender neutral general students. Like देख सकते हो कंप्यूटर साइंस engineering 2023 में क्लोज हुआ था 6643 रैंक पर, और बाकी सारे ब्रांचेस की भी आप देख ही पा रहे हो। अब अगर आपको ऑल इंडिया कोटा के लिए cutoff चाहिए तो अभी आप ऑल इंडिया कोटा के भी सभी ब्रांचेस के cutoff के स्क्रीनशॉट देख पा रहे हो for general student gender neutral category 2022 और 2023। बात कर ले fee स्ट्रक्चर की, तो हमारे सामने डिटेल्ड इंस्टीट्यूट, ट्यूशन और बाकी जितने भी fee स्ट्रक्चर होते हैं सभी का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है। hostel और mess सभी इसमें इंक्लूडेड नहीं है, तो अगर hostel और mess को थोड़ी देर के लिए साइड में रख दे, उसके बाद जितने भी आपके fee स्ट्रक्चर हो गए सभी को मिलाकर 4 साल का बीटेक fee लगभग 6 से 6.5 लाख के बीच में लग जा रहा होगा। इसी के साथ स्टूडेंट्स ने बताया कि hostel fee आपका बॉयज के लिए आज के डेट में पर ईयर 1 लाख रुपीस के आसपास देखने को मिला है hostel प्लस mess. वहीं गर्ल्स के लिए लगभग 95,000 रुपीस देखने को मिल रहा है per year hostel plus mess. तो फाइनली हम पहुंचते हैं अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा, हमारा CVRCE Ibrahimpatnam, आपका CVR College of Engineering Ibrahimpatnam Telangana में 33 एकड़ campus एरिया के अंदर एक डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहा होता है। एक सुंदर सा इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, लेकिन आप इसे टॉप प्राइवेट engineering college से कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि प्राइवेट college है, एक डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड भी करता है।
आपको एक अच्छा खासा placement भी ऑफर कर देता है at an affordable fee structure. तो उस हिसाब से अगर आप इसे मानकर चल रहे हो टॉप engineering college है, तो जी हाँ है टॉप engineering college, लेकिन इन जनरल जो आप सोचते हो टॉप engineering college, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, लाइक आप बिट्स पिलानी की बात कर लो, वीआईटी वेल्लोर की बात कर लो, एमईटी हो गया, आपके एलपीयू चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज बात कर ले तो, तो उनके हिसाब का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलेगा। डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप एक बढ़िया गवर्नमेंट engineering college का जिस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, लोकल गवर्नमेंट engineering college नहीं बोल रहा हूं, बढ़िया, बट अगेन आईआईटी एनआईटी नहीं बोल रहा हूं, आईआईटी एनआईटी और लोकल के बीच का बता रहा हूं, उसके आसपास का आप इंफ्रास्ट्रक्चर कंपेयर करके चल सकते हो। इसी के साथ स्टूडेंट्स ने बताया कि थोड़े से रेस्ट्रिक्शंस रहते हैं आपके इंस्टीट्यूट में, चाहे आपके hostel से बाहर जाने के टाइमिंग को लेकर ले लीजिए या फिर इन जनरल किसी भी प्रकार की डिसिप्लिन रेस्ट्रिक्शन की बात कर लीजिए, थोड़ा सा स्ट्रिक्ट साउंड करेगा। और इसी के साथ अगर हम बात कर ले hostel फैसिलिटीज किस प्रकार है, तो कुछ स्टूडेंट ने थ्री सीटर रूम बोला है, कुछ ने फोर सीटर रूम बोला है, यानी इतना तो क्लियर है सिंगल सीटर रूम्स देखने को नहीं मिलेंगे, शेयर्ड ही मिलेंगे, थ्री या फिर फोर सीटर रूम्स हमें देखने को मिल जा रहे होंगे। इसी के साथ अगर हम बात कर ले तो hostel फैसिलिटी से स्टूडेंट्स को ज्यादा कुछ शिकायत नहीं आया है, बट mess फैसिलिटी से स्टूडेंट्स को शिकायत है। हर एक एवरेज mess की तरह हमें mess फैसिलिटी देखने को मिला, थोड़ा सा बिलो एवरेज mess आप बोल सकते हो, क्योंकि स्टूडेंट्स ने थोड़ा बहुत शिकायत किया है mess के बारे में, थोड़े से क्वालिटी को लेकर। इसी के साथ बात कर ले कि अगर सपोज करिए आपको hostel अलॉट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि लिमिटेड hostel रूम्स अवेलेबल रहते हैं, तो आप आसपास में जो भी पीजी रेंटेड रूम्स अवेलेबल हो वहां भी रह सकते हो। इसी के साथ अगर हम बात कर ले अपने कुछ स्पोर्ट्स फैसिलिटीज किस प्रकार हैं, तो एक डिसेंट नॉर्मल एवरेज हमें स्पोर्ट्स फैसिलिटी देखने को मिलेगा। लेकिन स्टूडेंट्स ने एक कंप्लेन किया है कि क्रिकेट ग्राउंड सभी के लिए नहीं है। अब किन के लिए है किन के लिए नहीं है उतना को तो कुछ आइडिया मिला नहीं। हो सकता है कि अगर आप क्रिकेट टीम को ज्वाइन करते हो तब आपको क्रिकेट ग्राउंड यूज करने मिली, या फिर किसी सर्टेन ओकेशन सर्टेन डेज पर ही में देखने को मिले, या फिर रेस्ट्रिक्टेड कुछ टाइम हो सकता है। लेकिन जितना आप एक खुला स्पोर्ट्स ग्राउंड सोच सकते हो उस प्रकार का स्टूडेंट्स ने बताया उतना ज्यादा फ्री नहीं है, थोड़े से रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं। अगर रेस्ट्रिक्शंस की बात कर ही रहे तो हमें यह भी समझना पड़ेगा कि स्टूडेंट्स ने बताया हॉलीडेज को लेकर, छुट्टियों को लेकर भी इंस्टीट्यूट थोड़ा स्ट्रिक्ट है। लाइक सेमेस्टर खत्म होने के बाद हॉलीडेज देखने को नहीं मिलते, साल खत्म होने के बाद हॉलीडेज देखने को नहीं मिलते। और college लाइफ में थोड़ा और एक नेगेटिव पॉइंट स्टूडेंट्स ने बताया, सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट तो ये कि आपके बहुत ज्यादा इवेंट्स एंड फेस्ट नहीं होते, थोड़े बहुत होते हैं, डिसेंट नंबर ऑफ में होते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होते, और जो होते भी हैं थोड़े से बोरिंग टाइप के होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा बढ़ चढ़ कर आपको इवेंट्स एंड फेस्ट देखने को नहीं मिलेंगे। Technical teams and cultural clubs भी डिसेंट अमाउंट में ठीक ठाक हमें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वो स्टूडेंट ऑर्गेनाइज्ड बॉडी है। लेकिन अगर हम बात कर ले अपने टेक्निकल एंड कल्चरल फेस्ट को लेकर, तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट को पैसे खर्चे करने पड़ जाते हैं, जिसके वजह से चीजें हमें थोड़ी सी रेस्ट्रिक्टेड देखने को मिल सकती हैं। स्टूडेंट्स ने यह भी बताया कि आपके इंस्टीट्यूट की दूरी शहर से काफी ज्यादा दूर पड़ जाती है। अगर प्रॉपर कनेक्टिविटी की बात कर ले तो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन 30 किलोमीटर दूर है काचेगुड़ा रेलवे स्टेशन, 33 किलोमीटर दूर है हैदराबाद डेक्कन रेलवे स्टेशन और 37 किलोमीटर दूर है Secunderabad junction railway station. 25 kilometre दूर पड़ जाता है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद। तो आज की इस वीडियो में इतने। अब जो भी स्टूडेंट cvrce से इस वीडियो देख रहे हैं, अभी तक का आपका अपना college एक्सपीरियंस कैसा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आपके अपने college ओपिनियन हो, या फिर आज की इस वीडियो में मेरे किसी पॉइंट से सहमत या असहमत हो, या किसी पर्टिकुलर ब्रांच का latest updated placement data available हो, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोलकर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day, wish you all the best for future, enjoy journey.